वैदिक जोतिस के अनुसार सभी 27 नचत्रों में आठवे इस्तान पर पुस्य नचत्र आता है या बहुती सुम नचत्र माना गया है जब या नचत्र रवी वार के दिन आता है तो वार और नचत्र के सयोग से जो योग बनता है उसे रवी पुस्य योग कहते हैं सभी नचत्रों में पुस्य नचत्र को स्रेश्ट माना गया है या सुब मूरत खरीदारी के लिए अत्यान सुब माना जाता है पुस्य नचत्र के दिन किये गए हर कारे का उत्तम फल प्राप्त होता है पुस्य नचत्र को सभी 22 नचत्रों का राजा माना गया है या अत्यान दवी पुस्य योग का महत्व किसी भी सुपकार के लिए यह योग सबसे अच्छा माना जाता है, मूरत हो या नहीं, नचत्रों की इस्तिती प्रतिकूल हो या नुकूल इस योग में किया गया कार बहुत ही लाप्रत माना जाता है, इस योग में विवान नहीं किया जाता है, सास्त्रों के अनुसार इस नचत्र में धन की देवी मालक्षमी का जनम हुआता इस योग में भी विवा करना वर्जित होता है इस योग में भी सुरू किया गया नयाकार सफल होनता है इस योग में नएकार की सुर्वात के लिए मुरत देखने की आशकता नहीं पड़ती है या योग यंत्रसिद्री के लिए भी बहुत ही सुमाना जाता है इस योग में पूझा अर्चना करना फल्दाई होता है तो आईए जानते हैं साल 2023 में रवी पुष्ष्य योग कब कब है साल 2023 का पहला रवी पुष्य योग आट जनवरी 2023 दिन रवीवार को सुबे 7 बच के 11 मिनट से सुरू हो रहा है और इसकी समापती नौ जनवरी को सुबे 6 बच के 5 मिनट पर अगला रवी पुष्य योग 5 फरवरी 2023 दिन रवीवार को सुबे 7 बच के 4 मिनट से दुपहर 12 बच के 13 मिनट पर अगला रवी पुष्य योग 10 सितंबर 2023 दिन रवीवार को सामप को 5 बच के 6 मिनट से 11 सितंबर को सुबे 6 बच के 2 मिनट पर अगला रवी पुष्य योग 8 अक्टूबर 2023 दिन रवीवार को सुबे 6 बच के 15 मिनट से 9 अक्टूबर को सुबे 2 बच के 45 मिनट पर अगला रवी पुष्य योग 5 नवंबर 2023 दिन रवीवार को सुबे 6 ब मंत्र की साधना करने से साधना सफल होती है विमार व्यक्तियों का उपचार इस योग में सुरू करने पर स्वास्त में लाब मिलता है जनम कुंडली में सूरी की इस्तिती अच्छी नहीं होने पर सूरी की पूजा इस योग में करने पर सूरी का दोस्त दूर होता है रवी त्रंत की सिद्धी यंत्री इत्यादी बनाने का काम भी उप्यूक्त होता है और यह सुपता को बढ़ाता है रवीपुसी योग समझ सुप और मांगली कारियों के सुबारम के लिए उत्तमाना गया यदि क्रह की स्थिती प्रतिकूल हो अत्वा कोई अच्छा मूरत नहीं भी हो ऐसी स्थिती में भी रवीपुसी योग सवी कारियों के लिए लापकारी है लेकिन विवा नहीं किया जाता है इस योग में सोने के आभूसर प्रॉपटी और वाहन आदी की खरिदारी करना लाप्रद होता है रवीपुसी योग में नए व्यापार व्यवसाई की सुर्वात करना भी स्रेजड होता है इस योग में साथना करने से उसमें निश्ची थी, सकलता प्राप्त होती है, कारी की गुर्वत्ता और उसके प्रभाव में ब्रिद्धी होती है, धन्वैबों में ब्रिद्धी होती है, यंत्र सिद्धी के लिए यासुब दिन है, जनम कुनली में सूरी के दूस प्रभाव को पाट करने से पाप कर्मों का प्रफाव कम होता है इस योग में लाल गाय को गुड़ और मीठी रोटी खिलाने से आठिक परिसानी दूर होती है किसी कारे की सिद्धी के लिए रवी पुश्य योग में भगवान के सामने घी का दीपक जला कर प्रातना करना सुफलदाई होता ऐसी माननेता है कि तामे के बरतन में लाल फूल, दू, जल और लाल चंदन एवं सिंदूर डालकर सूरी को जल देने से आरोग के सुख मिलता है और सत्रों का भै दूर होता है रवी पुस्य योग के समे मालक्ष्मी जी की धन प्राप्ती के मंत्र का जब कमल गट्टे की माला के साथ 108 बार करे इससे धन के दवार खुलेंगे मालक्षमी को कमल पुस्प अतिप्री है उनकी पंचोप चार पुझा विदी या सोप चार पुझा में कमल पुस्प और सफेद मिठायत पित करें इस पुझे नतर के समय अपा मार के पौधे का माते पट्टिलग लगाने से आपकी सम्मोहन सकती बढ़ेगी और लोग आपकी बातों से प्रभावित होंगे सुब मूरत में यदि आप धन सच्चे करने वाली तिजोरी में अपा मार की जड़ रखेंगे तो यह तिजोरी आपके लिए भाकिशाली और धन खिशने का साधन बनेगी इस दिन माला से मंतर जबका सही दिन माना जाता आप किसी मंतर को जड़ दोरा सिध भी कर सकते हैं